बिसमिल्लार मुहां रहीं वेलकम टो मेडिकल वर्ड बाई ए आज का हमारा टॉपिक है माइक्रोस्पैली या माइक्रोकफैली दोनों इसमें पढ़ सकते हम इसको माइक्रोकफैली क्या है यह ऐसी कंडिशन है जिसमें बच्चे का सर जो है नॉर्मल से छोटा रह जाता है और तो उसकी साइज भी बड़ी होनी चाहिए लेकिन अगर वो साइज एक्सपेक्टिट से छोटी रह जाती है तो उसे हम माइक्रोस्पैली क्याते हैं माइक्रोस्पैली जो होता है वो किस वज़ा से होता है क्यों नहीं बनता अगर माइक्रोस्पैली होता है तो इसका मतले भ ग्रोइंग आफ्टर बर्थ बर्थ के बाद भी बेबी के हैड की ग्रोड जो है वो रुख सकती है और बर्थ से पहले भी जिसका रिजर्ट यह होगा कि उसका जो सर है वो छोटा रह जाएगा साइस में इसे हम कैसे डाइग्नॉस करेंगे कुछ जो बच्चे होते हैं उनका जो है नेच्रली जो है वो सर छोटा होता है लेकिन उनकी जो इंटेलिजन्स है वो नॉर्मल होती है और उनकी डिवेलपमेंट भी ब्रेन की नॉर्मल होती है लेकिन जो कुछ बच्चों का जो ब्रेन जो है वो है जो है वो छोटा रह जाता उनकी जो है नार्मल इंटलीजेंस नहीं होती और उनकी ब्रेन की डिवेलप्मेंट भी नॉर्मल नहीं होती वह कम होती कि जब हम अर्ली डियग्रोस्फैली को तो करो इसे हम अल्टासॉन पर डियग्रोस करते हाँ सुर्डाइब टरौइबिचถुरम करते हैं 8 k 10 q 20 wीच में 18 to 20 वीक्स के दर्मियान में गैस वीचेंचंड में हम of ुण कंसरण हम इसका कैसी अंदाजव लगा सकते हैं कि फीटेश का जो है वह All 다른 से चोटा है स्मॉलर है तो जब हम बीपीटी और एच सी हैट सर्कुंफ्रेंस और बाय पैरिटल डायमीटर को जब देखते हैं तो अगर उनसे फीमर लेंथ और ते और एच से और एफ़ल का तीन हफ्ते कम आता है स्टेंडडर ड्यविशन तो इसका मतलब यह हैं के बेबी, जो हैट की वह ग्रोथ नहीं हो रही इसको मैक्र क्ले Shelpy है इसके काजaire के यह किस वज़ा से होता है जब प्रिंडार इंसेजन की वज़ा से होता है म्य dinero sure pięắcります तो सवाल यह कि जिकावर फीरिस चो麼ड़ में फ्रिमेस्टयट्र क्रेगनेंश में जिकावाइरस है एक मच्छर अगर मदर को गार ता है तो उस वज़ा जिसकी वजा से जिसका रिजल्ट मैं क्यों है उसका रिजल्ट उता है स्मॉलर हट है अगर बेबी के इलावा बहुत सारी कंजेनिटल मेल फ़्मेशन जैसे हैं और मेलफॉरमेशन किसको कहते हैं एक से जदा जदा हिस्से जो है इफेक्टिड हों डिस ओर्डर हों तो इसे पीमारिय हों उनको तो उसे हम मेलफॉरमेशन कहते हैं मतलब खराभी दा इन्फेंट्स बच्चे में अगर यह हैड के इलावा बहुत सारी बीमारिया नजर आती है बच्चे में तो उसे हम कंजनिटल जी का सिंड्रोम करते हैं यह आप देख सकते हैं यह नॉर्मल हेड साइज है और इस बच्चे का देख सकते हैं कितना चोटा है और इसके हैड की ग्रोथ भी नहीं हो रही क्योंकि जब हैड ही चोटा है स्कल चोटा है तो ब्रेन की ग्रोथ कैसे होगी इस पे हम मेयर कर रहे हैं यह है बीपीडी 5.71 संटीमेटर एंड गेस्ट्रेशनल एज गेस्ट्रेशनल एज है इसकी 23 वीक्स एंड 3 डेज एफेल हमने मेयर किये एफेल जो आ रही है 27 वीक्स आ रही है इसमें हमें कितना गैप नजर आ रहा है 24 25 26 27 चार हफ्तों का गैप आ र रहा है इसका है सर्कमफ्रेंस लिया है और है सर्कमफ्रेंस साथ हें सृण जो ए बीपीडी एफेल और लाड़ एच्ट्री जो है 37 विक्स हा रहा है और आप्डोमिनल शर्कुना शर्कुम्फ्रेंच जो है 36 लेकिन बीप्ट जो है 32 वीग्स हारा है अब इसमें कितना गया है 33 34 35 36 4 5 हफ्तों का दो का माइक्षोक पार था मतलब है कि मांटकली है कि यह आप देख सकते हैं स्टमॉलर से जब हम मयर करते हैं तब हमें पता चलता है ibit head circumference को जब हम मयर करते हैं lc के साथ तब हम एक कंपईरजिन में पता चलता है कि वंचे का head छोटा हैं थैंक्यू फर वाच्षिंग अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल और अगर आपनी अब स्टॉडी के लिहाँ से किसी टॉपिक फे वीडियो चाहते हैं तो प्लीज कमेंट